ही गाइज दिस इस पारुल और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है नेचर मेनिया में दोस्तों आज मैं आपको जीजी प्लांट की रिपॉर्टिंग आपको कैसे करनी है, कब करनी है और क्यूं करनी है तीनों कोशिंस को इस वाली वीडियो में कवर करने वाली हूँ जीजी प्लांट महंगे प्लांट की लिस्ट में सबसे उपर आता है और जादा तर छोटे से पॉर्ट में बड़ा ही महंगा सा ये पौधा आता है लेकिन क्या आप इसे मल्टिप्लाई कर सकते हैं, किस टाइम पर करना है और क्यूं करना है बिल्कुल सावधानिया, सारी की सारी जो भी आपको लेनी है आज इस वीडियो में आप लोगों से शेयर करूंगी तयारी आपको उससे पहले जरूर कर लेनी है जितने पॉर्ट्स भी हो, उतने आप अपने तयार करके रखिएगा मिट्टी तयार करनी है, तो ये सब चीजे बहुत ज़ादा जरूरी है किसी भी प्लांट को रिपॉर्ट करने से पहले आपको उसके लिए उसकी मिट्टी पॉर्स वगेरा सब चीजे तयार करके रखनी है हो गई प्राइमरी चीजे अब सेकेंडरी चीजे क्या होंगी ये सारा वीडियो में आगे शेयर करती जाओंगी अब मैं सबसे पहले आप लोगों को बता देती हूँ कि मैंने इसकी मिट्टी किस तरह की रखी है तो आग देख लीजे मैंने इसमें 40% गार्डन सॉयल ली है 20% मैंने इसमें रेत लिया है और 40% मैंने इसमें अपनी घर की बनी हुई जो मेरी किचिन कंपोस्ट है और लीफ कंपोस्ट का मिक्स्चर लिया है उसी में मैंने दो चमच हल्दी पाउडर डाल दिया था अगर आप चाहें तो दालचीनी पाउडर भी डाल सकते हैं या फिर अगर आपने अलो वेरा का अलग से अपना बना के रखा हुआ है कोई fertilizer तो आप वो भी add कर सकते हैं इसले अलो वेरा का fertilizer होता है वो ज़रूर से आपको बना के रखना चाहिए जब भी आप इस तरह की मिटी तयार करें तो उसमें वो fungicide और insecticide का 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 म करता है को प्रोपोगेट कर सकते हैं एक बार आपके घर में यह प्लांट आ गया तो यह कभी भी मरता नहीं है तो कुछ लोगों से मैंने सुना कि उन्होंने इतना महंगा पौधा लिया और उनका यह पौधा बिल्कुल खराब हो गया तो जब भी आपको लगेगी पौधा खराब हो मिट्टी में शिफ्ट करने के लिए भी आपको एक प्रॉपर मौसम का पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो मौसम हम लोगों के लिए बिल्कुल सुहाना हो उसी मौसम में आपको इन्हीं रिपॉर्ट करना होता है अब देखे मौसम चेंज होता जा रहा है पॉर्ट जल्दी ही तूट जाएगा तो पॉर्ट को भी बचाना था तो इसलिए मैंने इसको जो है अभी रिपॉर्ट किया है और बिल्कुल भी धूप में मैं नहीं बैठी हूँ खुले में है लेकिन धूप में नहीं है धूप में बिल्कुल भी आपको स्वाइल ले सकते हैं इसके लावा फिर आपको किसी भी चीज़ की ज़रुत नहीं पड़ती क्योंकि कोको पीट जीजी प्लांट को पर्सनली बहुत जादा पसंद होती है तो मेरे पास कोको पीट नहीं थी और देखे ये जो पॉट निकला है इसमें से भी कोको पीट बिल्कुल भी निकल कर नहीं आई है ये लाल मिट्टी के अंदर लगा हुआ है और जो की बहुत अच्छी बानी जाती है पॉधों के लिए ऐसा नहीं होता कि लाल मिट्टी अच्छी नहीं होती हमारी इधर ये जो लाल मिट्टी है ये जनरली पाई नहीं जाती इसलिए हमें लगता है कि ये अच्छी नहीं होती है लेकिन हम मैं इसे बिल्कुल भी इसकी जड़ों को वाश करने वाली नहीं हूँ आप देख सकते हैं कि एक पौधे में से कम से कम पाँच रूट बॉल निकल रही है तो मैं इन्हें सबको ही अलग करूँगी क्योंकि अगर आप इन्हें अलग नहीं करेंगे तो पौधा वैसे ही मर जाएगा तो मुझे बनाने हैं पाँच प्लांट और मैं उनमें से कुछ प्लांट जो हैं गिफ्ट भी करने वाली हूँ तो क्योंकि बहुत ज़्यादा महंगा प्लांट होता है तो gift भी अच्छे वाला बनेगा और लेने वाले को भी बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है क्योंकि यह एक indoor प्लांट भी है और घर में लगावा बहुत ही सुन्दर लगता है टेबल पर लगावा भी बहुत प्यारा लगता है और जादातर लोग इसे ओफिस में या फिर अपने बच्चे की स्टेडी टेबल पर रखना पसंद करते हैं ओक्सिजन गिविंग होने के साथ-साथ ये बहुत ज़्यादा लखी भी माना जाता है तो इसलिए इसको भी जो है इसको लगाना बहुत ज़्यादा प्रेफर करते हैं लोग तो देखे एक लीफ और है जिसमें रूट बॉल बन चुकी है तो मैंने दो-तीन लीफ लगाई थी और जब मैंने इसको लगाया था तो वहाँ से आपको लीफ को cut करना है और वोवाला हिस्ते को आपको मिट्टी के अंदर दबाना है ये आप मेरी दूसरी वाली वीडियो में जा कर देख सकते हैं अभी बाद सिर्फ हम reporting की कर रहे हैं तो reporting की ही बात करते हैं और आपको एक सही और प्रोसीजर भी आपको reporting का बता देती हूँ यह देखें यह root ball है इसकी और इसमें यह एक ही plant है दो plant नहीं है guys अगर यह दो होते तो मैं इनको separate कर देती लेकिन यह एक ही root ball है तो इसको मैंने अलग नहीं किया है और पौधे को मैंने हवा में लटकाया हुआ है रूट को बिलकुल भी जमीन से टच नहीं करना है मतलब कि गमले से टच नहीं करना है एक छोटी सी वीडियो के माध्यम से मैंने आपको रिपोर्टिंग का सही मैथड बताया भी हुआ है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप इसमें ही देख लीजिए मैंने इसको हवा में लटकाया हुआ है और मैं इसमें उपर से मिट्टी डालती जा रही हूँ और यही मिट्टी को रूट्स जहां पर भी लटकी भी होंगी वहीं से ही बंद जाएंगी मिट्टी के साथ तो बस यह तरीका होता है कि रूट्स जादा से जादा डिस्ट्रप भी नहीं होंगी और आपका जो पौधा है वो बिलकुल बढ़िया बनकर तयार हो जाएगा और मेरे एक पौधे से जो है जो कि 5-6 इंच के छोटे से गमले में लगा हुआ था उससे कम से कम 5 प्लांट बनकर तयार हुए है जिने मैंने अलग-अलग कलरफुल पौट्स में लगाया है क्योंकि इने सिंपल पौट्स में लगाने का कोई फायदा नहीं होता क्योंकि यह शोवाले प्लांट्स होते हैं और शोवाले प्लांट्स हमेशा शोवाले ही गमलों में अच्छे लगते हैं यह देखे मेरे पास कुछ कलरफुल पौट्स थे जोकि बहुत ज़ादा ब्यूटिफुल भी है अगर आप इन्डोर लगाना चाहें तो कभी भी आप इन्डोर लगा सकते हैं अब यहां पर देखें बहुत जादा धूप यहां पर धूप भी नहीं आती है विल्कुल ऐसा एरिया है लोबी का जिसमें धूप नहीं आती है लेकिन रोशनी पूरी आती है तो मैंने फिलहाल इनको यहीं पर प्लेस कर दिया है कुछ दिनों के लिए तो जैसे ही सेर्दिया होंगी मैं इने बाहर भी निकाल सकती हूँ लेकिन अभी मैं फिलाल इसको एक महीना सेप्टेमबर की महीने में मैं इनको इसी जगा पर रखोंगी ना तो मैं इने इंडोर लेकर जाओंगी और ना ही मैं इने आउटओर रखने वाली हूँ क्योंकि ज़्यादा इंडोर करने से भी यह पौधा क्योंकि आपने अभी अभी cutting की है cutting इसकी जो reporting की है तो आप इस वज़े से इसको इंडोर भी अभी नहीं लगाना है एक महीना आप इसको बिलकुल भी इसकी जगह चेंज नहीं करेंगे हम तो क्योंकि सब लोग separate हो गए हैं सारे family members अलग-अलग हो गए हैं सबके अलग-अलग घर मिल गए हैं तो थोड़ा सा शौक तो सबको रहता ही है साथ में रहने का अलग मजा होता है बस ऐसे ही इनक पॉदों को भी लगता है तो इसलिए मैं इनको अभी साथ में ही लेकिन अलग-अलग पॉट्स में हैं लेकिन साथ में ही लाइन से यहीं पर लगा कर रखूँगी जिससे कि एक दूसरे की संगती में भी रहेंगे और इन्हें बहुत जादा धूप का सामना भी नहीं करना पड़ेगा और इंडोर में हवा की कमी को नहीं जेलना पड़ेगा देखी बहुत ज़्यादा सुन्दर लग रहे हैं एक जो पॉट है वो मैंने दे दिया है और ये बाग की वीडियो है और ये वाले जो एक मैंने बड़े में लगाया है जिससे कि इसमें और बहुत सारी प्लांट फिर से डवलप हो जाए तो एक तो मैंने लगा दिया है 10 इंच के पॉट में और बाकी 5-6 इंच के पॉट है एक 8 इंच के पॉट में लगाया है आप इसे छोटे से छोटे पॉट में भी लगा सकते हैं क्योंकि इसकी रूट बॉट काफी बड़ी थी एक एक प्लांट की ही तो मैंने इने 5-6 इंच के पॉट से छोटे पॉट में नहीं लगाया क्योंकि रूट बॉट बॉट जो है जादा बड़ी होती है तब भी आपको थोड़ा सा पॉट ठीक सा ही देखना पड़ता है जादे छोटे पॉट में आप सिर्फ कटिंग लगा सकते हैं तो ये कटिंग तो है नहीं प्रॉपर प्लांट है तो इनकी कटिंग भी मैं इनके बराबर में लगाती रहूंगी टाइम टू टाइम जिससे कि मेरे पास धेड़ सारे प्लांट हो अगर कोई मुझसे मांगेगा तो मैं उसे इजी ली दे भी पाऊंगी तो प्लांट को हमेशा आपको गिफ्ट करते रहना चाहिए क्योंकि एक ऐसा गिफ्ट होता है जो हमेशा आपको एक अंदर से सैटिस्वेक्शन मिलता है और लेने वाले को भी ये लगता है कि यार ये कितना महगा प्रांट था और ये मुझे गिफ्ट में मिला है और एक नैचरल चीज़ जब आप किसी को गिफ्ट देते हैं और लेने वाले को भी बहुत अंदर से अच्छी फील आती है क्योंकि ये उक्सिजन तो देते ही हैं और आपके घर की ब्यूटी को भी बढ़ाते हैं और ग्रीन चीज़े लगाने से पौधे लगाने से आपकी घर में एक अलग ही औरा बन जाता है नेगिटिविटी दूर होती है और पॉजिटिविटी आपके घर के अंदर प्रवेश करती है वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सकाइब जरूर कर लें अगर आप चैनल पर नए हैं आपके लिए में इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो टाइम टू टाइम लाती रहूंगी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर और बाबाई हैपी गार्डनिंग